पिछले महीने हमने जो Best Smartphone Under 40000 की लिस्ट बनाई थी, उस लिस्ट से इस लिस्ट तक सिर्फ दो ही ऐसे स्मार्टफोन हैं जो अभी भी इस लिस्ट में है। बाकी तीन स्मार्टफोन ऐसे हैं जो नई एंट्री हैं इस लिस्ट में। तो आप समझ सकते हो पिछले एक महीने में इस प्राइस कैटेगरी में कितनी हलचल हुई है। और इसके साथ साथ इस लिस्ट में आपको एक ऐसा भी फोन मिल जाएगा जो पिछले साल एज अ फ्लैगशिप लॉन्च हुआ था, पर उसका भी प्राइस कट हुआ है और वो आपको अंडर 40,000 मिल जाएगा। और वो कौन सा फोन है ये जानने के लिए ये वीडियो आपको देखनी पड़ेगी एंड तक। और इस लिस्ट को बनाने में जो हमारा हार्डवर्क लगा है, अगर वो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं हमारी लिस्ट के सबसे लेटेस्ट लॉन्च है और नंबर फाइव पोजीशन पे जो फोन है वो है ओप्पो की तरफ से Reno 6 Pro। इस फोन में आपको 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। साथ ही इस फोन के स्क्रीन में मिलेगा आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन और ये फोन आता है ओलियोफोबिक कोटिंग के साथ। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इस फोन में आपको मीडियाटेक डिमेंसिटी 1200 देखने को मिलता है। जीपीयू आपको देखने को मिलेगा Mali G seventy seven, L P D D R four X RAM और यूएफएस 3.1 के साथ। इस फोन का ऑन टू डू स्कोर है 4,92,000। अगर बात करें इस फोन के कैमरा की तो इस फोन के रियर में हमें देखने को मिलता है 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप, जिससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। और फ्रंट में हमें देखने को मिलता है 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। बैटरी आपको 4500 mAh की लिथियम पॉलीमर देखने को मिलती है 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेते हैं सिर्फ इकतीस मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इस फोन में आपको 11 5G बैंड देखने को मिलता है, IP54 की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिलती है और साथ ही में देखने को मिलता है डॉल्बी एटमॉस। इस फोन का वेट 177 ग्राम है, मोटाई है 7.6 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, अरोरा और स्टेलर ब्लैक। इसका 12 प्लस टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला वेरिएंट आप 39,000 में खरीद पाएंगे। तो बात करें इस फोन की कमियों की तो ओप्पो अपने स्मार्टफोन में कैमरा के लिए स्पेशली जाना जाता है और ओप्पो के इस फोन में आपको कैमरा में OIS देखने को नहीं मिलता है। बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो इस फोन में आपको स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को नहीं मिलता है। हमारे इस चैनल पे चल रहा है OnePlus wireless earbud Z का गिव अवे, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इस चैनल को करना है सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपका बेस्ट पिक कौन सा है इस लिस्ट में से। तो अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर के फोन की तरफ और चौथे नंबर का फोन स्पेशली एप्पल लवर्स के लिए है। इस फोन में अभी काफी अच्छा प्राइस कट देखने को मिल रहा है। तो चौथे नंबर पे है एप्पल की तरफ से आईफोन XR। तो बात करते हैं इस फोन के डिस्प्ले की तो इस फोन में आपको 6.1 इंच का H D plus I P S L C D display देखने को मिलता है। प्रोसेसर में आपको देखने को मिलता है एप्पल का A twelve bionic chipset, L P D D R four X RAM और N V M E storage के साथ। इस फोन का ऑन टू डू स्कोर है 3,66,000। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा की तो इस फोन के रियर में हमें देखने को मिलता है 12 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे और इसके साथ आप स्टीरियो साउंड भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। बात करें इस फोन के फ्रंट कैमरा की तो फ्रंट में हमें 7 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे। बैटरी आपको 2900 mAh की लिथियम आयन देखने को मिलती है 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 30 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इस फोन का वेट है 194 ग्राम और मोटाई है 8.3 mm। ये फोन आप छह कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक, ब्लू और कोरल, रेड, व्हाइट, येलो। इसका सिक्सटी फोर जीबी वाला वेरिएंट आप थर्टी नाइन थाउजेंड में खरीद पाएंगे। तो बात करते हैं इस फोन की कमी की, तो पहली कमी है इस फोन का डिस्प्ले। चालीस हजार में I P S L C D display, वो भी एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ, ये थोड़ा डिसअपॉइंटिंग है। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की, तो वो है इस फोन का बैटरी बैकअप। तो इस लिस्ट में बताया गया किसी भी स्मार्टफोन का अगर आपको प्राइस चेक करना है या फिर परचेस करना है तो इन सभी का बेस्ट बाइंग लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के फोन की तरफ, और तीसरे नंबर पर है iQOO की तरफ से 7 Legend। इस फोन में मिलेगा 6.62 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का AMOLED display H D R ten plus के सपोर्ट के साथ। प्रोसेसर आपको मिलेगा Qualcomm Snapdragon triple eight, G P U आपको मिलेगा Adreno six sixty, L P D D R five RAM और यू एफ एस 3.1 के साथ। इस फोन का ऑन टू स्कोर है सेवन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड। अब बात कर लेते हैं इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में हमें देखने को मिलता है 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप और इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे। और फ्रंट में हमें देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे। इस फोन में हमें फोर थाउजेंड एम एच की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है 66 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 22 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इस फोन में आपको डुअल स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। साथ ही इस फोन का वेट है 209 ग्राम और मोटाई है 8.7 mm। ये फोन आप सिर्फ एक ही कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे जो कि है लेजेंडरी ट्रैक डिजाइन। इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप चालीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। तो बात करते हैं इस फोन की कमी की, तो पहली कमी है इस फोन का कैमरा जो कि डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस देता है, और दूसरी कमी है इस फोन में मिलने वाले ब्लोटवेयर। तो चालीस हजार के प्राइस टैग पे ये दोनों ही कमियां थोड़ी डिसअपॉइंटिंग है। तो ये वीडियो आपको यहाँ तक पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करो, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दो ताकि हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड लास्ट पोजीशन के फोन पे, और जो सेकंड लास्ट पोजीशन पे फोन है वो है वन प्लस की तरफ से नाइन आर. इस फोन में आपको 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। साथ ही ये फोन आता है ग्लास बैक के साथ और इस फोन के स्क्रीन में हमें देखने को मिलता है गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी। प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 870, जीपीयू आपको देखने को मिलेगा Adreno 650, L P D D R five RAM और यू एफ एस 3.1 के साथ। इस फोन का ऑन टू डू स्कोर है सिक्स लाख ट्वेल्व थाउजेंड। अगर बात करें इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में हमें देखने को मिलता है 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप और इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे। और फ्रंट में हमें देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे। बैटरी हमें 4500 एम एच की लिथियम आयन देखने को मिलती है 65 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 39 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इस फोन में आपको काफी क्लीन और वेल डिजाइन सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है। साथ ही इसमें देखने को मिलेगा आपको स्टीरियो स्पीकर्स। इस फोन का वेट है 189 ग्राम और मोटाई है 8.4 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक और ब्लू। इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप चालीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमी की, तो इस फोन में आपको कोई भी आईपी रेटिंग देखने को नहीं मिलती है। और दूसरी कमी है इस फोन में अवेलेबल सिर्फ सिंगल 5G बैंड। तो फाइनली हम आ गए अपने लिस्ट के नंबर 1 पोजीशन के फोन पे, और नंबर 1 पोजीशन का फोन है Asus की तरफ से ROG Phone 3। इस फोन में आपको 6.59 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। साथ ही इस फोन के स्क्रीन में देखने को मिलेगा आपको गोरिल्ला ग्लास 6 का प्रोटेक्शन और बैक में आपको देखने को मिलेगा गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन। प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 865 plus, GPU आपको देखने को मिलेगा Adreno 650, LPDDR5 RAM और UFS 3.1 के साथ। इस फोन का ऑन टू स्कोर है सिक्स लाख ट्वेल्व थाउजेंड। बात करें इस फोन के कैमरा की तो इस फोन के रियर में हमें देखने को मिलता है 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप और इससे आप 8K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। ये इकलौता फोन है इस लिस्ट का जिससे आप 8K वीडियो ले पाएंगे। और फ्रंट में हमें 24 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। बैटरी भी इस फोन में हमें काफी अच्छी देखने को मिलती है, सिक्स थाउजेंड एमएएच की लिथियम पॉलीमर देखने को मिलती है 30 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है एक घंटा तीस मिनट इस फोन को twenty to hundred percent charge करने में। इस फोन में आपको दो यूएसबी टाइप सी पोर्ट देखने को मिल जाते हैं, जिस वजह से आप जब गेमिंग करेंगे तो आपके हाथों में चार्जिंग केबल नहीं फंसेगा। साथ ही इस फोन के साइड फ्रेम में आपको दो अल्ट्रासोनिक बटन देखने को मिल जाते हैं, जिन्हें आप ट्रिगर्स की तरह यूज कर पाएंगे गेमिंग के दौरान। और इस फोन के रियर में आरजीबी लाइटिंग भी देखने को मिलती है। और साथ ही इस फोन में आपको स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को मिलते हैं डीटीएस साउंड के साथ। इस फोन का वेट है 240 ग्राम और मोटाई है 9.8 mm। ये फोन आप सिर्फ एक ही कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे जो कि है ब्लैक। इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप चालीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। तो आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमी की, तो इस फोन में सिर्फ एक ही कमी है जो है इस फोन का वेट और मोटाई। और जितने फीचर्स के साथ ये फोन आता है इस लिस्ट का और कोई फोन इतने फीचर्स नहीं ऑफर करता है। तो अब बात कर लेते हैं मेरे वर्डिक्ट की। तो अगर आपको बेस्ट कैमरा फोन चाहिए फोर्टी थाउजेंड के अंदर तो आप आईफोन XR के साथ जा सकते हैं, और अगर आपको ओवरऑल एक अच्छा फोन चाहिए तो ROG Phone 3 के साथ जा सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करो, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दो। और अगर आप बजट बढ़ाते हैं पचास हजार तक, उसमें आपको कौन से बेस्ट स्मार्टफोन मिलेंगे उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।